हेलो सी एस सी वैल्यू भाइयों, आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। इस अपडेट को सीरियसली लीजिएगा, क्योंकि अगर आप, आप इस अपडेट को अब सीरियसली नहीं लेंगे तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम में फंस सकते हैं। आप ये देख सकते हैं दिनेश त्यागी सर का ट्वीट है कि every C S C to submit speak to state team for support. ठीक है, सबमिट क्या करना है भाई? पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट सबमिट करना है। और ये बार बार रिमाइंड दिया जा रहा है, ट्विटर पे भी बार बार बोला जा रहा है, स्टेट हेड के द्वारा भी बोला जा रहा है, पता नहीं डीएम आपको बता रहे हैं कि नहीं बता रहे हैं, इसके बारे में पता नहीं है। बट एनी how, अब आप ये बोलेंगे कि अरे भाई अभी तो सीएससी में गली गली में सीएससी सेंटर खोला जा रहा है जिससे हमारी इनकम रिड्यूस हो रही है, तो बंद ही हो जाएगा तो क्या होगा। तो मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, सीएससी एक ऐसा जगह है ना जहाँ पे आगे चल के आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिलने वाली है। भले ही सीएससी बहुत सारा सेंटर्स खुल रहा है, हर एक जगह खुल रहा है, लेकिन ये चांसेस बहुत कम हैं कि सीएससी हर कोई चला पाएगा। तो उस सिचुएशन में अगर आपने सीएससी में पीएमजी दिशा काम किया हुआ है, कल्चरल सर्वे किया हुआ है, इसके अलावा पहले आपने इकोनॉमिक सर्वे का काम किया हुआ है, तो आपको पता है कि सीएससी में कैसे काम किया जाता है। नए जो सीएससी सेंटर्स हैं उनको इस चीज़ के बारे में पता नहीं है, तो कहीं ना कहीं आपको इस चीज़ का बेनिफिट मिलेगा फ्यूचर में चल के। और जो सीएससी में नई सर्विसेज आने वाली है उसमें आपको बहुत बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिल सकता है। और एक चीज़ और मैं बताता हूँ, सीएससी में हर साल कोई ना कोई ऐसा प्रोजेक्ट ज़रूर आ जाता है जिसमें आपको एक मोटा अमाउंट मिलता है, ठीक है, और वो हर एक सीएससी वाले भाई को वो अपॉर्चुनिटी मिलती है। बस डिपेंड करता है कि कौन सीएससी वाले भाई उस काम को ज़्यादा जल्दी कर पाते हैं और ज़्यादा पैसा अर्न कर सकते हैं। कुछ उसमें लेजीनेस दिखाते हैं तो उनको कम प्रॉफिट होता है, कुछ एक्टिवली काम करते हैं, कुछ ऑपरेटर अपने साथ ऐड करके काम करते हैं तो उनका काम जल्दी होता है, उनको पैसे भी ज़्यादा मिल जाते हैं। तो ये चीज़ डिपेंड करता है। बट सीएससी में खासियत तो है, अगर खासियत ना होती तो सीएससी के लिए आज भी इतने लोग आगे पीछे नहीं करते, ठीक है। तो सीएससी और गवर्नमेंट भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रही है सीएससी को। आप देख सकते हैं एंडलेस सर्विसेज हैं सीएससी में, और बहुत सारी ऐसी सर्विसेज जो है और जो अभी तक ऐड नहीं हुई है सीएससी में, वो भी धीरे धीरे सीएससी में ऐड होने वाली है और हो ही जाएगी धीरे धीरे। आप बीस बैंक बीसी ले लीजिए, राशन कार्ड ले लीजिए, सब कुछ धीरे धीरे सीएससी में आ रहा है। बहुत सारे स्टेट्स में तो सीएससी के द्वारा ही राशन कार्ड भी बनाया जाता है, भले वो बिहार झारखंड में अभी स्टार्ट ना हुआ हो, बट बहुत सारे स्टेट्स में ये चालू हो चुका है और वहाँ पे सीएससी के द्वारा ही ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। पैन कार्ड आप बना ही सकते हैं, आप वोटर कार्ड बना ही सकते हैं, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। और इम्पॉर्टेंट अपडेट चलिए अब मैं बताता हूँ क्या है। सीएससी ने कहा है कि 30 जून 2022 से पहले आपको police verification report अपने नज़दीकी स्टेट स्टेट हेड या डीएम को जमा करना है, या इधर आप उसे मेल कीजिए, या फिर आप वहाँ पे हार्ड कॉपी ले जाके जमा कीजिए, या फिर आप जो सीएससी का बीसी पोर्टल है वहाँ पे जाके आप अपलोड कर दीजिए। बट ये करना मैंडेटरी है, अगर आप छः महीने के अंदर इसे अपडेट नहीं करते हैं तो आपकी जो CSC ID है वो डिलीट कर दी जाएगी।
और वो तीस जून 2022 का लास्ट डेट है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जो आपका police verification report होना चाहिए वो छः महीने से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। अगर छः महीने से ज़्यादा पुराना रहता है तो वो आपका एक्सेप्ट नहीं होगा, वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसलिए छः महीने से पहले का, मतलब लेटेस्ट छः महीने के बीच में जो भी आपने पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट बनवाया हुआ है उसे आप अपलोड कर दीजिए बीसी पोर्टल पे, या फिर अपने डीएम को मेल कर दीजिए, या फिर अपने डीएम को हाथों हाथ जाके जमा कर दीजिए, ताकि आपका CSC ID block ना हो, बंद ना हो। क्योंकि अगर एक बार CSC ID block हो गया, बंद हो गया, तो फिर आपको बहुत ज़्यादा परेशानी झेलनी पड़ेगी और फिर उसका कोई सॉल्यूशन भी नहीं है। तो ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट थी, सोचा मैंने आपको बता दूँ। था तो छोटा सा ही चीज़, लेकिन इसके साथ ही कुछ डाउट भी थे कुछ लोगों के कि अरे भाई CSC ID तो गली गली खुल रहा है, तो मैंने सोचा चलो एक वीडियो बना के दे दिया जाए, क्योंकि कहीं ना कहीं प्रॉफिट है तभी तो लोग सीएससी के पीछे पड़े हुए हैं। अगर प्रॉफिट नहीं रहता तो थोड़ी ना सीएससी के पीछे पड़ते, तब तो और भी ज़्यादा काम थे। तो इसलिए इसमें आप अपना क्या है ना कि ये एक साइड बिजनेस है आपका, आप अपना रेगुलर जो भी काम कर रहे हैं उसको करते रहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके साथ ही जब भी मौका मिले इसमें आपको एक कोई अच्छा प्रोजेक्ट मिलेगा, वहाँ पे आप काम करके पैसा कमा सकते हैं। प्लस अगर आपके पास एडिशनल मैन पावर है तो आप समाज की भलाई के लिए भी सीएससी को यूज़ कर सकते हैं। समाज की भलाई इन द सेंस, बहुत सारे बुजुर्ग लोग हैं जो चल फिर नहीं पाते हैं, उनको पेंशन का पैसा निकालना होता है, या फिर आप कोई समाज सेवा में इन्वॉल्व होना चाहते हैं, तो सीएससी एक बहुत ही अच्छा माध्यम है जिसमें आप एक समाज सेवक के रूप में अपना काम कर सकते हैं। और ये अपॉर्चुनिटी आपको देती है, बहुत सारे तरीके से ये अपॉर्चुनिटी आपको देती है। बहुत सारे वृद्ध लोग हैं जिनका पेंशन पास नहीं हो रहा है, उनका पेंशन पास करवा सकते हैं यहाँ से, उनका ई के वाई सी कर सकते हैं ताकि उनका पेंशन ना रुके। तो वो सब एक समाज सेवा के तौर पे काम किया जा सकता है। तो इस वजह से सीएससी में अपॉर्चुनिटीज़ एंडलेस है, एंडलेस। इतने प्रोजेक्ट हैं, इतने प्रोजेक्ट हैं कि आप अगर काउंट करना स्टार्ट करेंगे तो थक जाएंगे, ठीक है। तो इस वजह से सीएससी को इग्नोर मत कीजिए। आपका CSC ID अगर है, प्रॉपर जो भी डॉक्यूमेंट्स आपसे मांगा जा रहा है उसे आप जमा कीजिए प्रॉपर टाइम पे, ताकि आपकी CSC ID delete ना हो, ताकि भविष्य में अगर कोई अच्छा प्रोजेक्ट, अच्छा काम मिलता है तो वो आप कर सके, पैसा कमा सके। और क्या दिक्कत है भाई, इसमें आपका कोई टाइम थोड़ी ना बर्बाद हो रहा है। जब आपके पास कोई अच्छा प्रोजेक्ट आ जाएगा उस टाइम आपको इन्वॉल्व हो जाना है, that's it. तो चलिए आज के वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, और अगर कुछ नया अपडेट आता है तो वो अपडेट भी मैं आपको लाके ज़रूर प्रोवाइड करूँगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और हाँ, एक चीज़ और, बहुत सारे सी एस सी विलेज ना पैसा कमाना चाहते हैं, नहीं मिल पाता है, उनके सेंटर पे फुटफॉल काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है, एडिशनल पैसा वो चाहते हैं कि जो कस्टमर मेरे पास आ रहे हैं उनसे कुछ एडिशनल पैसा इनकम हो जाए, तो आप उनसे बिना कोई चार्ज लिए उनका डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। सीएससी में भी वो ऑप्शन है नो डाउट, लेकिन वहाँ पे क्या है कि पैसा का थोड़ा प्रॉब्लम है, कभी कम कभी ज़्यादा, कुछ फिक्स नहीं होता है, कभी आता है कभी नहीं आता है। तो उस सिचुएशन में क्या है ना कि मैं अपस्टॉक्स का डीमैट अकाउंट का लिंक आपको प्रोवाइड कर दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वहाँ पे सबसे पहले आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर लीजिएगा उस लिंक से, और अपना डीमैट अकाउंट ओपन करने के बाद आपके जो भी कस्टमर्स आ रहे हैं आप अपने डीमैट अकाउंट के थ्रू उनका डीमैट अकाउंट ओपन कराइएगा, यानी कि अपने डीमैट अकाउंट को लॉगिन करके रेफरल लिंक जनरेट कर लीजिएगा और उस लिंक के थ्रू आप अपने कस्टमर्स का डीमैट अकाउंट ओपन कीजिएगा। कोई चार्ज नहीं लगता, कंप्लीटली फ्री है।
और ऐसा नहीं है कि अभी नहीं लगता है, कभी नहीं लगता है कोई भी चार्ज उसमें। तो इससे फ़ायदा क्या होगा, आपको एक एडिशनल इनकम हो जाएगी। और अपस्टॉक्स में क्या है ना कि ये वेरी करते रहता है, कभी आपको तीन सौ रुपये मिल जाएंगे रेफरल पे, कभी छः सौ मिल जाएगा, कभी तो हज़ार हज़ार रुपये तक का रेफरल बोनस मिलता है। और वो पूरा कैश अमाउंट होता है, यानी कि पूरा का पूरा पैसा आप कैश विड्रॉ कर सकते हैं। मैंने इस पर कई वीडियोज़ भी बनाए हुए हैं, मैंने बारह तेरह हज़ार रुपये तक अर्निंग किया है रेफर रेफर एंड अर्न के थ्रू एक एक महीने में, ठीक है। तो वो लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, प्लस मैं वीडियोस का लिंक प्रोवाइड कर दूंगा आई बटन पे, तो वो आप जाके चेक कर लीजिएगा, उस पर आपको समझ में आ जाएगा कैसे क्या होती है और कैसे अर्निंग की जा सकती है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स एक बार देख लीजिएगा, वहाँ पे अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर लीजिएगा। इसके साथ ही मेरे चैनल पे शेयर मार्केट से रिलेटेड वीडियो भी आपको मिल जाएगी, अगर आप सीखना चाहते हो तो वो भी सीख सकते हैं, वहाँ से भी आपको काफ़ी अच्छी अर्निंग होने वाली है। और बहुत जल्द मैं टेक्निकल एनालिसिस का पूरा का पूरा डिटेल्ड वीडियो लाने वाला हूँ, सीरीज़ लाने वाला हूँ, जिसमें आपको बहुत कुछ समझ में भी आएगा। तो चलिए वीडियो ख़त्म करते हैं, वीडियो में बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी वैसे, ठीक है।